अखिल भारतीय किसान महासभा और संयुक्त किसान मोर्चा के द्वारा सोमवार को कलेक्ट्रेट पहुंचकर देशव्यापी आह्वान पर अखिल भारतीय किसान सभा के प्रांतीय महासचिव प्रहलाद दास बैरागी, किसान मोर्चा के जिला अध्यक्ष चाँद सिंह मेवाड़ा, अखिल भारतीय किसान महासभा के सीहोर जिला अध्यक्ष भानु प्रताप मेवाड़ा के नेतृत्व में राष्ट्रपति के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। कोरोना गाइडलाइंस का पालन करते हुए सौंपे गए ज्ञापन के समय सीमित संख्या में किसानगण मौजूद रहे।
जो केंद्र सरकार और मध्य प्रदेश की सरकार जो किसानों के साथ छल कर रही है और उसकी फसल का उसको कायदे से मूल्य नहीं मिल पाता है और किसानों के साथ जो अभी केंद्र सरकार ने वादा करा था वो वादा खिलाफी करी है इनने और किसानों को उसकी लागत के हिसाब से मूल्य मिलना चाहिए। ये हम सरकारों से मांग करते हैं। हमारी सौ मांग की एक मांग ये है कि किसान को उसकी फसल का उचित मूल्य मिलना चाहिए महँगाई के हिसाब से। और जो जो भी ये सब्सिडी सरकारें दे रही है अभी, वो सब्सिडी आनी चाहिए और उसमें भी भारी भ्रष्टाचार ये कर रहे हैं। तो हम आपके माध्यम से ये सरकार से मांग करते हैं कि किसानों की फसल का बीमे का जो पिछला भुगतान दिया वो करा जाए और आने वाले टाइम में उसको दूध का, उसकी फसल का उचित मूल्य दिए जाए।
हम आज सब यहाँ किसान जो इकट्ठे हुए हैं वो केंद्र सरकार और मध्य प्रदेश की जो राज्य सरकार भारतीय जनता पार्टी की है, इनकी किसान विरोधी नीतियों के कारण किसान अभी बहुत ज़्यादा परेशान चल रहा है। वर्तमान में मध्य प्रदेश के किसान ने जो आलू बोया था, आलू जो किसान है वो दो रुपये तीन रुपये किलो आलू मंडियों में हमारा फिर रहा है और इन्होंने दस लाख टन लगभग भूटान से आलू आयात करा, जिसके कारण किसानों की, आलू किसानों की ये स्थिति बनी है। आने वाले समय में मध्य प्रदेश का और देश का लहसुन का किसान भी भारतीय जनता पार्टी की सरकारों के कारण चिंतित है, क्योंकि ये एक तरफ तो चीनी सामान का बहिष्कार का ये मतलब उदाहरण देते हैं और बहिष्कार का आह्वान करते हैं देश में, और चीन से भारत में लहसुन आयात करने की इनकी योजना बन रही है और आयात जारी है। तो हमारी केंद्र सरकार से, मोदी जी से और शिवराज सरकार से ये मांग है कि जो चीनी लहसुन आयात कर रहे हैं उसके आयात पर तत्काल रोक लगाई जाए और किस तरह से मध्य प्रदेश का और देश का लहसुन अमेरिका और अन्य देशों में निर्यात किया जा सके, जिससे किसान की जीवन स्तर में तो सुधार हो गई, भारतीय अर्थव्यवस्था में जीडीपी में भी किसानों की बराबरी रहेगी और विकास दर एक नए आयाम को छू सकती है। लेकिन न जाने क्यों भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसान विरोधी नीति अपना रहा है। हमारी मांग और चेतावनी है कि यदि शीघ्र ही नीतियों में परिवर्तन कर किसान हितैषी नीति नहीं बनाई गई, समर्थन मूल्य की कमेटी गठित नहीं की गई और 2020 का बीमा नहीं दिया गया तो अखिल भारतीय किसान सभा एवं संयुक्त किसान मोर्चा उग्र आंदोलन और प्रदर्शन के लिए बाध्य रहेगी, जिसकी समस्त जिम्मेदारी शासन एवं प्रशासन की।
और हम आज इस आंदोलन के माध्यम से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से हम मांग करते हैं कि जब मध्य प्रदेश के सीहोर जिले की शेरपुर में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना मोदी जी ने लॉन्च की थी, उस टाइम इन्होंने कहा था कि अगर किसानों की फसल क्षतिग्रस्त होती है प्राकृतिक आपदा से तो 25 प्रतिशत राशि हम 15 रोज के अंदर दिलाएँगे, बाकी 70 दिन के भीतर हम किसानों को पूरा बीमा क्लेम दिलाएँगे। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि आज 2020 का जो प्रधानमंत्री फसल बीमा सोयाबीन और खरीफ फसल का था, मध्य प्रदेश शासन ने आज तक किसानों को नहीं दिया। सबसे दुर्भाग्य की बात तो यह है कि 2017-18 का राहत राशि और भवंतर और सोया गेहूँ का बोनस आज तक शिवराज सरकार नहीं दे पाई है। हम मांग करते हैं कि शिवराज जी तत्काल इन समस्याओं का निदान हल, निदान निकालो, नहीं तो आज मध्य प्रदेश फिर एक बारूद के ढेर पर भारतीय जनता पार्टी और शिवराज के सरकार ने खड़ा कर रखा है। अगर किसान आंदोलन फूटा तो फिर यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी किसानों की हत्याएँ करवाना चालू होगी। तो हम कहते हैं कि समय रहते हुए किसानों को सोयाबीन का भवंतर, एनएसपी, बोनस और राहत राशि तत्काल किसानों को दी जाए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं कि एनएसपी नहीं मैं भवंतर दूँगा, लेकिन शिवराज जी आपने सत्रह तक का भवंतर किसानों को नहीं दिया तो तुम्हारे ये झूठे जुमलेबाजी और चोचले बंद करो। एक तरफ तो तुम तुमने हठधर्मी से पंचायत चुनाव कराया और हठधर्मी से ही उस चुनाव को निरस्त भी कराया और बार बार आपने फिर सरपंचों को पद देकर एक भ्रष्टाचार की नींव मध्य प्रदेश में रखी है, क्योंकि और नगर पालिकाएँ, कॉपरेटिव सेक्टर, मंडी बोर्ड भी निर्वाचित प्रतिनिधियों का था। अगर आप जनतंत्र और लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं तो शिवराज जी इनको भी बहाल करो, क्योंकि मध्य प्रदेश किसान सभा आज मांग करती है कि समय रहते हुए किसानों की समस्या हल नहीं की गई तो आने वाले टाइम में मध्य प्रदेश में एक उग्र आंदोलन अखिल भारतीय किसान सभा और संयुक्त मोर्चा करेगा।
मध्य प्रदेश की खबरों से अपडेट रहने के लिए अभी Aadarsh news को अपने मोबाइल पर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। साथ ही अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर विजिट करें।